हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं कि आपने Mifegest kit ली, कोर्स कंप्लीट कर लिया, तब आप कैसे जान सकते हैं कि हमारी जो प्रेगनेंसी थी वो टर्मिनेट हुई या नहीं हुई, या हमारी प्रेगनेंसी क्लियर हुई या नहीं हुई, कुछ क्लोट्स तो नहीं बचे। क्योंकि महिलाओं के मन में कई सवाल होते हैं कि मैंने टैबलेट तो खा ली, मेरा पीरियड भी आ गया, बंद भी हो गया। कई बार ऐसा होता है कि ब्लीडिंग काफ़ी लंबे टाइम तक चलती रहती है, बंद नहीं होती। कई बार ब्लीडिंग थोड़ी होती है फिर रुक जाती है, थोड़ी होती है फिर रुक जाती है। अगर आपको भी ऐसा हो रहा है तो इन चीज़ों पे मेरे ऑलरेडी वीडियो है, आप जा कर के देख सकते हैं। तो आपने पूरी आपका जो भी कोर्स था, जो भी टैबलेट थी वो आपने ख़त्म कर ली। ख़त्म करने के बाद में आप कैसे जान सकते हैं कि हमारी जो प्रेगनेंसी थी वो टर्मिनेट हुई या नहीं हुई, या हमारा आ, केस क्लियर हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। तो इसके बारे में आज हम पूरी डिटेल में बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो आपने जो टैबलेट ली, लेने के बाद में आपको ब्लीडिंग कब स्टार्ट हुई, ब्लीडिंग आपकी पीरियड से ज़्यादा ब्लीडिंग होना चाहिए। अगर आपकी प्रेगनेंसी डेढ़ दो महीने की है तो आप मान के चलिए कि आपके पीरियड्स जो आते हैं नॉर्मल, उससे थोड़ी हैवी ब्लीडिंग आपकी होनी चाहिए, ठीक है। ब्लीडिंग आपकी आठ से दस दिन या ग्यारह दिन में एकदम फिनिश यानी कि बंद हो जानी चाहिए। ब्लीडिंग आपकी कंटिन्यू होनी चाहिए, जैसे कि चार पाँच दिन तक पीरियड आता है उससे ज़्यादा ब्लीडिंग होनी चाहिए। आप पहली वाली टैबलेट लेंगे तो आपको कोई लक्षण नहीं दिखाई देंगे। जब आप दो टैबलेट और लेंगे, जो चार टैबलेट होती है आपकी मिसोप्रोस्टल की, जब वो दो टैबलेट लेंगे तो चार पाँच घंटे के बाद में आपकी ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। ब्लीडिंग शुरू होती है तो एक दो दिन में आपको क्लोट्स आने लगते हैं और ब्लड आता ही रहता है, ठीक है। वो उसमें एकदम काला काला सा बेकार बदबू वाला ब्लड आता है, उस ऐसा ब्लड आता है। क्लोट्स भी आपके ब्लैक ब्लैक कलर के क्लोट्स है, ब्लैक कलर की ब्लीडिंग होती है, थोड़ी डार्क होती है रेड से, यानी कि वो ब्लीडिंग अलग से ही समझ में आती है हमें कि ये ख़राब जो भी मटेरियल है वो ख़राब है और निकल रहा है, ठीक है। अगर इस टाइप की ब्लीडिंग होती है तो आप समझ सकते हैं कि आपकी जो प्रेगनेंसी है वो टर्मिनेट हो रही है। सात आठ दिन में ब्लीडिंग आपकी कम होने लग जाएगी, नौवें दसवें दिन में ब्लीडिंग एकदम स्टॉप हो जाएगी। दो चार दिन ब्लीडिंग हो सकती है, वो एक नॉर्मल होती है। बारह दिन में आप बिल्कुल फिनिश हो जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी ब्लीडिंग की। फिर बारह दिन के बाद में आपको कुछ लक्षण दिखाई देंगे, जैसे कि हमें अर्ली प्रेगनेंसी के क्या सिम्टम्स होते हैं। जैसे ही हमें कंसीव हो जाता है तब हमें उल्टी, मॉर्निंग सिकनेस, घबराहट, बेचैनी, चिड़चिड़ापन, वीकनेस, चक्कर आना, घबराहट होना, इस टाइप के लक्षण हमें दिखाई देते थे। कमर दर्द, पेट के निचले हिस्से में दर्द, कई सारे लक्षण होते हैं जो हमें कंसीव होने के बाद में दिखाई देते हैं। अब आपने ये टैबलेट का पूरा पैक ख़त्म कर लिया, आपकी ब्लीडिंग बंद हो गई। ब्लीडिंग बंद होने के बाद में अगर आपको ऐसे कोई लक्षण दिखाई देते हैं तो फिर आप समझ सकते हैं कि मेरी प्रेगनेंसी क्लियर नहीं हुई, ठीक है।
अगर ऐसे लक्षण आपको बाद में भी दिखाई देते हैं, जैसे आप टैबलेट खा रहे हैं तब भी आपको लक्षण दिखाई देंगे। जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी टर्मिनेट होना शुरू हो जाएगी, ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई, तो आपको ये सिम्टम्स काफ़ी कम हो जाते हैं। जैसे ही आपकी ब्लीडिंग स्टॉप होती है तो आपके सिम्टम्स भी काफ़ी कम हो जाते हैं या बिल्कुल ये लक्षण दिखना बंद हो जाते हैं, जैसे उल्टी, घबराहट, बेचैनी, चक्कर, थकान होना, कमजोरी महसूस होना, ये सिम्टम्स आपके काफ़ी कम हो जाते हैं। और अगर आपकी प्रेगनेंसी एकदम क्लियर हो गई, ब्लीडिंग स्टॉप हो गई, पंद्रह बीस दिन हो गए और आपको फिर भी ये लक्षण दिखाई दे रहे हैं, तब आपको क्या करना है? आपको अपने घर पे ही प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखना है। अगर प्रेगनेंसी टेस्ट में आपकी दोनों लाइनें एकदम डार्क आ रही, एक लाइन तो आपकी डार्क आएगी ही, दूसरी लाइन आपकी जो टेस्ट की लाइन होती है अगर वो भी डार्क आती है तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी अभी टर्मिनेट नहीं हुई है। फिर उसके लिए आपको क्या करना है वो भी बताऊंगी। और अगर आपका प्रेगनेंसी टेस्ट की जो टेस्ट की लाइन है वो थोड़ी लाइट आ रही है, यानी कि डार्क के बराबर नहीं है, तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी एकदम क्लियर हो गई है, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। प्रेगनेंसी टेस्ट आपको कब करना है? जब आपकी ब्लीडिंग बंद हो जाए उसके आठ दिन बाद आपको प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखना है। यानी कि जब आपने टैबलेट खाई, आपकी ब्लीडिंग हुई बारह दिन, तो आपने जब से टैबलेट लेना शुरू किया उसके पंद्रह सोलह दिन में आपको अपना प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखना है। अगर थोड़ी सी भी लाइट आती है तो वो बीटा एचसीजी हार्मोन्स का सिक्रेशन होता है हमारे ब्लड में, तो उसके कारण थोड़ी सी लाइट आएगी, तो उससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो बिल्कुल डार्क आती है और आपको ये लक्षण भी दिखाई दे रहे हैं, उल्टी, घबराहट, बेचैनी, जो प्रेगनेंसी के लक्षण होते हैं, और अगर आपको ये जानना है कि अर्ली प्रेगनेंसी के सिम्टम्स क्या होते हैं तो इस पे मेरा ऑलरेडी वीडियो है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जा कर के देख सकते हैं। और अगर आपको ये से कोई लक्षण नहीं दिखाई देते हैं, प्रेगनेंसी टेस्ट की लाइन आपकी हल्की आती है, लाइट लाइन आने लगती है, तो आप इससे क्लियर हो सकते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी एकदम क्लियर है, आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखते हैं और अगर वो एकदम डार्क आ रही दोनों लाइन आपकी और आपको प्रेगनेंसी के लक्षण भी दिखाई दे रहे हैं, तो आपको फिर हॉस्पिटल जाना है, सोनोग्राफी करवाना है, फिर उसमें देखना है कि कितने क्लॉट्स बचे हैं, वो आपके डॉक्टर आपको बता देंगे। अगर क्लॉट्स बच रहे, बहुत ज़्यादा क्लॉट्स है, तो फिर तो आपको डीएनसी यानी कि डायलेशन एंड क्यूरेटेज की प्रोसेस करवाना है, जिसको कि आम भाषा में या नॉर्मल लैंग्वेज में सफाई अबॉर्शन बोला जाता है, ठीक है, वो आपको करवानी होती है।
दूसरी बात, अगर आपका प्रेगनेंसी टेस्ट लाइट आता है तो आप निश्चिंत हो जाइए, प्रेगनेंसी आपकी टर्मिनेट हो गई, यानी कि केस एकदम क्लियर है, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जा सकते हैं और आपको ब्लीडिंग ऐसे हुई कि दो चार दिन हुई फिर रुक गई, दो चार दिन हुई फिर रुक गई, क्लोट्स भी नहीं निकले, ब्लीडिंग आपको आ, थोड़ी होती है, कभी पेड लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, कभी पेड लेने की ज़रूरत पड़ती, अगर ऐसी ब्लीडिंग हो रही तो आपको देर नहीं करना है, तुरंत अपने डॉक्टर से बात करना है। और अगर आप डॉक्टर से बात नहीं कर सकते हैं और अगर आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो आप ऑनलाइन मुझसे भी कंसल्ट कर सकते हैं, आप मुझसे ट्रीटमेंट ले सकते हैं। ये वीडियो देखते टाइम अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं, पर फिर भी मैं यही कहना चाहूँगी कि अपनी मर्ज़ी से आपको कोई दवाई नहीं लेना है। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।